अस्सलाम वालेकुम everyone, my today's vlog is all about Muharram ul Haram. इस व्लॉग में मैं आपको बताऊंगी कि हम Muharram में नियाज़ कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने लिया शॉप से सामान, देन मिट्टी के बर्तन वाली शॉप से हमने ये प्लेट्स ली। इन प्लेट्स को ओवरनाइट वाटर में सोक करके रखना होता है ताकि जितना भी इन्होंने पानी पीना है ना ये पी जाएं। फिर तीन से चार बार इनको वॉश करने के बाद इनको ड्राई करने के लिए रख देते हैं। एंड ये तैयारी हम सिक्स Muharram से स्टार्ट करते हैं। एंड माशाल्लाह मैं ज़ावियार से हर काम करवाती हूँ ताकि वो हर काम में पार्टिसिपेट करें। मुझे ऐसे लगता है कि आप अपने बेटे की ऐसी तरबियत करें जो खूबियाँ आप अपने शोहर में देखना चाहते हैं, ताकि कल जब उसकी बीवी घर आए ना तो उसे एक अच्छी तरबियत याफ्ता शोहर नसीब हो। आजकल जितने भी केसेस देखने में आ रहे हैं उसमें काफ़ी हद तक कसूरवार मदर्स भी हैं। अपने बेटों को औरतों की इज़्ज़त करना सिखाएं, ना कि उन पर हुक्मरानी करना। और ये हम बेटों की माँ पर फ़र्ज़ होना चाहिए। आज अगर हम अपने बेटों की तरबियत अच्छी करेंगे ना तो कोई शोहर अपनी बीवी को नहीं मारेगा, कोई कत्ल नहीं करेगा या कोई लड़की ख़ुदकुशी नहीं करेगी। So we should have to be educate our sons. Then हम लोग सात Muharram को इमाम बारगाह जाते हैं। अब यहाँ पर काफ़ी लोग मुझसे पूछेंगे कि आप शिया हैं या सुन्नी हैं, तो मैं इस तफरीक से बहुत दूर हूँ। I am a Muslim and being a Muslim, अहले बैत से मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा होनी चाहिए और इसके बगैर हमारा दीन नामुकम्मल है। That's it. And देने वाली ज़ात तो अल्लाह ताला की है, बट इट्स माई बिलीफ, मैंने Muharram ul Haram में दो नफल पढ़ने के बाद जो दुआ मांगी है ना वो इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट Muharram आने से पहले कंप्लीट होती है। And this is my belief. But on the other hand जो गलत है वो गलत है। अपनी जानों को नुकसान पहुंचाना, मारना पीटना, this is wrong and I totally against about it. Now we should have to be educate on this. और हमारे इस्लाम में ये कहीं भी नहीं है कि अपनी जानों पर जुल्म किया जाए। एटलीस्ट गलत को गलत कहने की हिम्मत तो सब में होनी चाहिए। देन एट Muharram ul Haram को हम लोग बनाते हैं खीर। और गर्मी इतनी ज़्यादा थी ना आज कि मैं आपको बता ही नहीं सकती। वैसे आप लोगों को ख़ुद भी पता ही होगा कि कितनी गर्मी हो रही है आजकल।
शबाब अहलिल जन्ना, कि जन्नती नौजवानों के सरदार।
बेशक आप जन्नती नौजवानों के सरदार हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। एंड Muharram ul Haram में खाने पीने की इतनी बरकत होती है ना कि हर चीज़ आपको वाफर मिकदार में मिल रही होती है। एंड ज़रूरी नहीं है कि आप लोग देगें ही बनाएंगे तो ही नियाज़ होगी, जो जितना कर सकते हैं उतना करे, और अगर नहीं कर सकते तो इट्स ओके। वो कहते हैं ना, अमाल का दारोमदार नीयतों पर है एंड कबूल करने वाली तो अल्लाह की ज़ात है। यहाँ पे ज़ावियार मेरी हेल्प कर रहे थे।
और मैंने ज़ावियार को नहीं सिखाया कि ये काम लड़की के होते हैं, ये काम लड़के के होते हैं। माशाल्लाह से मैं ज़ावियार से हर काम करवाती हूँ। फिर मैं ज़ावियार को डांट रही थी, तंग भी तो करना होता है ना फिर ज़ावियार ने। ये चेक करें आप ज़ावियार की हरकतें। माशाल्लाह से इतनी रौनक लगाई होती है ना ज़ावियार ने। और अगर ये सो जाए ना, मैं तो पक्का बोर हो जाती हूँ, क्योंकि मेरे साथ कोई बात करने वाला होता ही नहीं है। आज नौ Muharram ul Haram थी तो यहाँ पर हो गया था हमारी अफ्तारी का टाइम। Then हम लोगों ने निकाली खीर, क्योंकि हम लोगों ने खीर देने जाना था मम्मा की तरफ, उनको खीर देने के लिए। यहाँ पे मेरी मामा ने बनाया हुआ था कुल्फ़ा, इतना मज़े का था ये, बहुत ज़बरदस्त। मेरी मामा को इस तरह के काम करने का बहुत शौक़ है। हम कहते हैं मम्मा गर्मी में तो ऐसे काम करना छोड़ दो, ये चीज़ें सर्दियों में देखी जाएंगी। यहाँ पे मेरी मामा ने हलीम की नियाज़ दिलवाई थी। जब मैं बचपन में थी ना, मैं हमेशा ये सोचती थी कि Muharram का मतलब ना हलीम होता है, क्योंकि सब हलीम ही बांटते थे मुहर्रमों में। आज दस Muharram ul Haram को हम लोगों ने बांटने जाना था ये खीर। फिर सलमान ने ये इस तरीके से बकेट में डालनी थी सारी।
हम लोगों ने पहले ही डिसाइड किया हुआ था कि ये हम रोड्स पे बांटेंगे, जो फुटपाथ पे लोग नहीं बैठे होते उनको, because गली मोहल्लों में बांटने का कोई फ़ायदा नहीं होता, ऑलरेडी भरे हुए लोगों को भरना। माशाल्लाह इन भाई ने रुक के मेरी खीर की तारीफ़ की थी। बस आपकी कोई तारीफ़ कर देना तो आपकी मेहनत वसूल हो जाती है। फिर हम लोग आ गए थे आइसलैंड, जहाँ से हम लोगों ने लिया अफ्तारी का सामान।
Then हम लोगों ने बाइक किया जूस। फिर हो गया था हमारी बाइक का टायर पंचर। या this is the reality check, जहां आप लोगों को सोशल मीडिया पे बहुत लेविश कार्स दिखाई जाती हैं। यहाँ पे मैं आपको ये रियलिटी चेक देना चाहती हूँ कि लोग बाइक्स पे भी सफ़र करते हैं और टायर पंचर भी हो जाते हैं, which is absolutely normal and this is very normal for me. मैं बाइक पे भी उतना ही मज़े से सफ़र करती हूँ जितना कि एक कार में। सो काइंडली सोशल मीडिया को अपने सर पर सवार मत किया करें कि उसके पास जो चीज़ है वो हमारे पास क्यों नहीं है। Then हमने पेट्रोल पंप पे ही रोज़ा अफ्तार किया था। फिर हम लोग आ गए थे रेस्टोरेंट, यहाँ पे हम लोगों ने किया डिनर। एंड ये ज़ाविया की क्यूट क्यूट हरकतें। Hope you love this vlog. Thanks for watching. Bye.
And करते हैं विद this kheer.